नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 9 मई, दिन मंगलवार। आगे राजनीति से जुड़ी दिन भर की खबरों को विस्तार से जानने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बीजेपी विधायक ने राजद का बाबा बागेश्वर के विरोध की बताई वजह। राजद नेता ने जातीय जनगणना पर एचसी के फैसले का स्वागत करते हुए कही ये बात। गुजरातियों को ठग कहने वाले तेजस्वी के बयान पर कोर्ट ने दिए जांच के आदेश। बिहार में the Kerala story film को टैक्स फ्री करने की गिरिराज सिंह ने की मांग। स्मृति ईरानी के शेयर किए गए इस मीम पर लोगों ने राहुल गांधी को किया ट्रोल। अब चले बढ़ते हैं प्रदेश और देश के राजनीतिक खबरों की ओर विस्तार से। आप नेता sanjay singh ने पीएम मोदी को केजरीवाल से की माफी की मांग। शराब मामले को लेकर आम आदमी पार्टी के नेता sanjay singh ने भाजपा और नरेंद्र मोदी को अपने घेरे में लिया है। दरअसल उन्होंने कहा है कि राउज एवेन्यू कोर्ट में 6 मई के आदेश के बाद भाजपा और प्रधानमंत्री का असली चेहरा देश के सामने आ गया है। शराब मामले में घोटाले जैसी कोई बात ही नहीं है। आगे उन्होंने शराब घोटाले की बात करते हुए इस घोटाले को मनगढ़ंत और हवा हवाई बातें बताई और कहा कि इसके पीछे आम आदमी पार्टी के संयोजक केजरीवाल और पार्टी को बदनाम करने की गहरी साजिश रची गई थी। साथ ही उन्होंने केजरीवाल से प्रधानमंत्री और भाजपा को माफी मांगने की बात भी कही। साथ ही उन्होंने मनगढ़ंत शराब घोटाले खड़ा करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की मांग भी की है। चिराग ने नीतीश के विपक्षी एकता मुहिम को बताया निजी स्वार्थ। इन दिनों मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर लोजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष chirag paswan लगातार हमलावर होते नजर आ रहे हैं। एक बार फिर से चिराग ने नीतीश कुमार के मुंबई दौरे को लेकर उन्हें आड़े हाथों लिया है। दरअसल नीतीश कुमार मुंबई विपक्षी एकता के मुहिम को लेकर जा रहे हैं। इस पर चिराग ने कहा है कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार मुंबई के दौरे पर जा रहे हैं, जहां वे उन्हीं लोगों से मुलाकात करेंगे जिन्होंने एक समय में बिहारी भगाओ का नारा दिया था और आज भी बिहार और यहाँ के लोगों से नफरत करते हैं। आगे उन्होंने इस मुलाकात को दुर्भाग्यपूर्ण बताते हुए कहा कि जिन लोगों ने बिहारियों पर अन्याय किया उनसे अपने निजी स्वार्थ के लिए नीतीश कुमार का मिलना बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि नीतीश कुमार भले ही बिहारियों के अपमान को भूल जाए, लेकिन हम बिहारी इस अपमान को कभी नहीं भूलेंगे। सपा नेता ने किया दावा, कहा 150 करोड़ के हिंदुस्तान में अब्दुल्ला को कोई हरा नहीं सकता। उत्तर प्रदेश में अभी चुनावी लहर चल रहा, जहां पक्ष विपक्ष दोनों ही अपने वोटर्स का ध्यान खींचने की पुरजोर कोशिश कर रहे हैं। अब इसी कड़ी में स्वार विधानसभा से सपा प्रत्याशी अनुराधा चौहान के लिए समाजवादी पार्टी के नेता आजम खान ने जनसभा से वोट देने की अपील की है। साथ ही जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने दावा किया है कि 150 करोड़ के हिंदुस्तान में अब्दुल्ला आजम को कोई नहीं हरा सकता। बता दें कि उत्तर प्रदेश के उपचुनाव के लिए सोमवार का दिन अंतिम दिन था। अब कल यानी 10 मई को मतदान होने हैं। वहीं 11 मई को निकाय चुनाव के दूसरे चरण का मतदान होने वाला है और 13 मई को वोटों की गिनती की जाएगी।
बीजेपी विधायक ने राजद का बाबा बागेश्वर के विरोध की बताई वजह। बिहार की राजनीति में पंडित dhirendra shastri अपने आगमन से पहले ही राजनीति का केंद्र बने बैठे हैं। आए दिन पक्ष विपक्ष उनके आगमन को लेकर बयानबाजी करते नजर आते हैं। अब इसी कड़ी में पूर्व मंत्री और बीजेपी विधायक नीरज बबलू ने महागठबंधन सरकार को घेरे में लिया है। दरअसल उन्होंने कहा है कि बाबा बागेश्वर कहीं भविष्यवाणी न कर दे कि महागठबंधन की सरकार बिहार में गिरने वाली है और बीजेपी की सरकार बिहार में बनने वाली है। आगे उन्होंने कहा कि इसी घबराहट के कारण राजद नेता बेचैन हैं और बाबा बागेश्वर का विरोध कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि एक विशेष समुदाय को खुश करने के लिए राजद dhirendra shastri के विरोध में लगी हुई है, लेकिन इससे राजद को कोई फायदा नहीं होने वाला है। बाबा बागेश्वर से बीजेपी को ही लाभ मिलेगी क्योंकि बाबा धर्म के प्रचारक और सनातनी है। हालाँकि उन्होंने यह भी बताया कि बीजेपी सबका साथ और सबका विकास के रास्ते पर चलती है। कांग्रेस ने अरविंद केजरीवाल के आवास को लेकर किए ये दावे। अरविंद केजरीवाल के आवास के सौंदर्यीकरण में कथित तौर पर सीमा से अधिक खर्च के जांच की मांग करते हुए कांग्रेस के वरिष्ठ प्रवक्ता अजय माकन ने दिल्ली के उपराज्यपाल वीके सक्सेना को पत्र लिखा है। साथ ही गुजारिश की है कि यदि अरविंद केजरीवाल यदि इस मामले में दोषी पाए जाते हैं तो उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। कार्रवाई की मांग करते हुए उन्होंने यह भी दावा किया है कि सीएम हाउस के निर्माण में लगभग एक सौ इकहत्तर करोड़ रुपए खर्च हुए हैं और सीएम आवास से सटे बाईस अधिकारियों के घरों में से पंद्रह को ध्वस्त कर दिया गया है या उन्हें खाली करवा दिया गया है। गुजरातियों को ठग कहने वाले तेजस्वी के बयान पर कोर्ट ने दिए जांच के आदेश। मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कोर्ट ने बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के खिलाफ मानहानि के मामले में दंड प्रक्रिया संहिता की धारा दो सौ दो के तहत जांच करने के आदेश दिए हैं। साथ ही याचिकाकर्ता को यह आदेश दिया गया है कि वे सबूतों और गवाहों के साथ पेश हो। बता दें कि अभियोजन पक्ष के गवाहों और सबूतों पर विचार करने से प्रथम दृष्टया मानहानि का मामला बनता है या नहीं, इसकी जांच भी अदालत करेगी। बीस मई को अभियोजन पक्ष को गवाहों और पक्षों के साथ पेश होने के आदेश अदालत द्वारा दिए गए हैं। मालूम हो कि गुजरातियों को ठग कहने के मामले में तेजस्वी पर गुजरात के एक कारोबारी ने केस दर्ज करवाए थे। अब कोर्ट के आदेशानुसार बीस मई को इस मामले पर अगली सुनवाई की जाएगी। महाराष्ट्र में एकनाथ शिंदे के सोलह विधायकों को लेकर कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष ने कही ये बात। महाराष्ट्र में कांग्रेस के वरिष्ठ कार्यकर्ता विकास गोंजारी के आवास का दौरा करने कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले पहुंचे थे। इसके बाद जब उन्होंने मीडिया से बातचीत की, उन्होंने दावा किया कि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के साथ सोलह विधायक भी अयोग्य घोषित किए जाएंगे। मीडिया से बातचीत के दौरान उन्होंने उत्तर प्रदेश की सरकार को धोखेबाज सरकार भी बताया। वहीं महाविकास अघाड़ी गठबंधन की बात करते हुए उन्होंने कहा कि हमारी अघाड़ी मजबूत है और हम अगला चुनाव एक साथ लड़ेंगे, साथ ही मौजूदा राज्य सरकार को सत्ता से बाहर कर देंगे। जातीय जनगणना पर लगी रोक को लेकर सुशील मोदी ने दिया ये जवाब। बीजेपी नेता और राज्यसभा सांसद सुशील कुमार मोदी ने जातीय जनगणना को लेकर जदयू को घेरे में लिया है। दरअसल उन्होंने कहा है कि जातीय जनगणना के खिलाफ याचिका दायर करने वालों से बीजेपी के संबंध है, यह बात बिल्कुल ही भ्रामक है। आगे उन्होंने कहा कि बीजेपी ऐसी दोमुखी राजनीति नहीं करती है कि वह जिस मुद्दे का विधानसभा में समर्थन करे उसी के विरोध में किसी को अदालत भेज दे।
साथ ही उन्होंने यह भी कहा कि जातीय जनगणना पर हाईकोर्ट में कमजोर पैरवी की वजह से इस पर रोक लगी है और जदयू इसका ठिकरा भाजपा के सिर पर फोड़ना चाहती है। बता दें कि जातीय जनगणना पर हाईकोर्ट द्वारा बिहार सरकार पर से कुछ प्रश्न किए गए थे। इसकी चर्चा करते हुए सुशील मोदी ने कहा है कि इस प्रश्न का उत्तर देने के लिए सरकार को तुरंत सर्वदलीय बैठक बुलानी चाहिए और जरूरत पड़ने पर विधानसभा का विशेष सत्र बुलाकर कानून बनाना चाहिए। आगे उन्होंने यह भी कहा कि यदि कोर्ट में कानूनी पक्ष रखने सहित तैयारी के विभिन्न पहलुओं पर चर्चा की होती तो जातीय जनगणना पर रोक की नौबत नहीं आती। बिहार में द केरला स्टोरी फिल्म को टैक्स फ्री करने की गिरिराज सिंह ने की मांग। कई राज्यों में द केरला स्टोरी फिल्म के विरोध की खबर सामने आई है। अब इसी बीच यह खबर भी सुनने को मिली है कि उत्तर प्रदेश में इस फिल्म को टैक्स फ्री कर दिया गया है। दरअसल यह खबर हमें यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ के ट्वीट से पता चला। यूपी के सीएम के इस फैसले के बाद दूसरे राज्यों में भी इस फिल्म को टैक्स फ्री किए जाने की मांग तेज होने लगी है। इसी कड़ी में अब बिहार से बीजेपी नेता और केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने भी ट्वीट कर इसकी मांग की है। दरअसल अपने आधिकारिक ट्विटर हैंडल पर ट्वीट कर उन्होंने बिहार सरकार से मांग की है कि बिहार में भी उत्तर प्रदेश के तर्ज पर द केरला स्टोरी फिल्म को टैक्स फ्री कर देना चाहिए। वहीं दूसरी तरफ पश्चिम बंगाल से खबर सामने आई है कि सीएम ममता बनर्जी ने इस फिल्म पर रोक लगाने तक की मांग कर दी है। संजय राउत के इस दावे का अजित पवार ने किया पलटवार। एनसीपी अध्यक्ष शरद पवार के इस्तीफे पर ठाकरे गुट के सांसद संजय राउत ने सामना में टिप्पणी करते हुए लिखा कि एनसीपी में एक धड़ा ईडी, सीबीआई और जांच एजेंसियों के डर से बीजेपी के साथ जाने की तैयारी कर रहा था। अब संजय राउत के इस टिप्पणी का एनसीपी के वरिष्ठ नेता अजीत पवार का पलटवार सामने आया है। दरअसल उन्होंने कहा है कि यदि कोई व्यक्ति जो चाहे बोलता है तो उसकी राय को महत्व देने का कोई कारण नहीं है, यह उनकी निजी राय है। वहीं सामना के संपादकों को लेकर उन्होंने कहा है कि सामना के संपादकों ने अपनी राय व्यक्त कर दी या उनकी राय पूरे महाराष्ट्र की राय नहीं है। उन्होंने जो भी कहा है यह उनकी अपनी राय है। साथ ही उन्होंने कहा कि जितने व्यक्ति हो उतने मत हो सकते हैं, इसलिए उनका मत एक ही हो तो भी महाराष्ट्र की जनता एक मत नहीं है। प्रशांत किशोर ने मोदी समर्थकों को दी चुनौती। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर के जन सुराज पदयात्रा को आज 219 दिन हो चुके हैं। प्रशांत किशोर ने अपने इस पदयात्रा में कुल तीन आम सभाएं संबोधित की। साथ ही बिहार में छह पंचायतों के 11 गांवों से गुजरे अपने इस पदयात्रा के दौरान वैशाली जिले में एक आम सभा को संबोधित करते हुए उन्होंने बताया कि वर्ष 2014 में प्रधानमंत्री मोदी का प्रचार वे खुद ही कर रहे थे। बिहार में घर घर से हम लोगों ने मोदी जी को वोट दिया था। आगे उन्होंने सभा में मौजूद मोदी समर्थकों से कहा कि सभा में जो भी मोदी समर्थक यहाँ मौजूद है उनको बता दें कि मोदी जी नौ वर्षों से प्रधानमंत्री है, उनके पीएम बनने से बिहार का फायदा हुआ या नहीं ये छोड़ दीजिए। मोदी के आने से बिहार में फैक्ट्री और रोजगार आए या नहीं इस बात को भी छोड़ दीजिए। आगे उन्होंने चुनौती देते हुए कहा कि मोदी जी नौ वर्षों से पीएम है, नौ वर्षों में मोदी जी ने बिहार के विकास के लिए एक भी बैठक यदि की हो और आप में से किसी ने भी इसके प्रमाण मुझे दिखा दिया तो मैं कल से ही मोदी का झंडा धोने को तैयार हूं। साथ ही उन्होंने कहा कि मोदी जी के नाम पर आपने और हमने 40 में से उनचालीस सांसद एनडीए के जिता दिए।
स्मृति ईरानी के शेयर किए गए इस मीम पर लोगों ने राहुल गांधी को किया ट्रोल। सोशल मीडिया पर महिला एवं बाल विकास मंत्री स्मृति ईरानी ने एक वीडियो मीम शेयर किया है। स्मृति ईरानी के इस मीम पर लोग जमकर प्रतिक्रिया दे रहे हैं। दरअसल यह वीडियो प्रचलित कॉमेडी सीरियल तारक मेहता का उल्टा चश्मा का था, जहां सीरियल की मुख्य कलाकार दयाबेन से जेठालाल पूछते हैं कि जब भगवान अकल बांट रहे थे तब वो कहाँ थी। इस पर दयाबेन का जवाब आता है कि वह जेठालाल के साथ फेरे ले रही थी। इस वीडियो का कैप्शन देते हुए स्मृति ईरानी ने लिखा है कि जिन्होंने फेरे लिए हैं वे कृपया बादाम खाएं। अब उनके इस मीम को यूजर्स राहुल गांधी से रिलेट कर रहे हैं और उन्हें ट्रोल कर रहे हैं। एक यूजर ने लिखा, मैम इस बादाम को राहुल गांधी तक पहुंचा दे। वहीं किसी ने लिखा कि राहुल गांधी को रोज बादाम खाना चाहिए। राजद नेता ने जातीय जनगणना पर एचसी के फैसले का स्वागत करते हुए कही ये बात। जातीय जनगणना पर पटना हाईकोर्ट द्वारा रोक लगा दी गई है। अब इसे लेकर बिहार सरकार द्वारा जल्द सुनवाई को लेकर याचिका दायर की गई थी, लेकिन जातीय जनगणना केस पर जल्दबाजी में सुनवाई करने के बिहार सरकार के अपील को हाईकोर्ट द्वारा खारिज कर दिया गया। अब इस मामले को लेकर अगली सुनवाई तीन जुलाई को की जाएगी। अब इसी मामले को लेकर कोर्ट के इस फैसले पर राजद के प्रदेश प्रधान महासचिव रणविजय साहू की प्रतिक्रिया सामने आई है। उच्च न्यायालय के फैसले का स्वागत करते हुए उनके द्वारा कहा गया है कि बीजेपी खुशियां मना रही है। सीएम नीतीश कुमार की सोच है कि वैसे लोगों की गणना करें जो गरीब है, उनके लिए पॉलिसी बनाया जाए। सरकार की ओर यह बड़ी पहल है कि किस जाति की कितनी संख्या है उसको जाना जाए, ताकि जिसकी जितनी जिम्मेदारी हो उसे उतनी भागीदारी मिल सके। बीजेपी नेता ने आम आदमी पार्टी पर जनता को गुमराह करने के लगाया आरोप। आबकारी घोटाले में अदालत के आदेश को गलत तरह से पेश कर जनता को गुमराह करने का आरोप भाजपा ने अरविंद केजरीवाल और आम आदमी पार्टी के नेताओं पर लगाया है। दरअसल वीरेंद्र सचदेवा, जो कि प्रदेश भाजपा अध्यक्ष है, उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री आवास की मरम्मत और साज सज्जा में भ्रष्टाचार सामने आने से मुख्यमंत्री मानसिक रूप से परेशान है। उन्हें यह भी डर है कि जेल में बंद मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन और विजय नायर में कोई भी जांच एजेंसी के आगे अपना मुंह खोलता है तो उन्हें जेल भी जाना पड़ सकता है। यही कारण है कि लोगों का ध्यान भटकाने के लिए आबकारी घोटाले के दो आरोपियों की जमानत को लेकर अदालत के आदेश पर झूठ फैलाया जा रहा है। लेसी सिंह ने केंद्र सरकार को बताया तानाशाह। विपक्षी एकजुटता के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार लगातार संघर्ष करते दिखाई दे रहे हैं। आए दिन इस मुहिम को लेकर वे अलग अलग राज्यों में दौरा कर रहे हैं। इसी कड़ी में अभी नीतीश उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक से मुलाकात के लिए भुवनेश्वर पहुंचे हैं। अब नीतीश कुमार के इस मुहिम को लेकर खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण मंत्री लेसी सिंह का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि हमारे नेता मुख्यमंत्री नीतीश कुमार केंद्र की तानाशाह सरकार को 2024 में उखाड़ फेंकने का काम करेंगे। केंद्र सरकार को गरीबी और बेरोजगारी से कोई मतलब नहीं है। साथ ही उन्होंने यह भी कहा है कि केंद्र में बीजेपी की परमानेंट सीट नहीं है। 2024 में बदलाव आएगा और केंद्र की सत्ता में परिवर्तन होगा। फिलहाल आज के राजनीतिक जुड़ी खबरों में इतना ही। हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने पर जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन व्यूवर्स द्वारा हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया गया है उनके नाम है अनवर करीम खान, उन्नू गोलू कुमार, रविशंकर, मोहम्मद सकीर हुसैन, सोनेलाल मुर्मू। चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, मोदी सरकार द्वारा बिहार के विकास पर एक भी बैठक नहीं हुई, प्रशांत किशोर के इस दावे पर आपकी क्या राय है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।